हमारा देश धरन गुरु देश है इस देश ने पूरे विश्व को मानवता का पाड़ पड़ाया और विश्व को संस्कृति बताई हमारी मोहन जोदडो हडपा की पुरानी सप्पेता हैं उस समय से जो वो पुरा तत्तों के अवशेश मिले हैं उसके अंदर मालूम पड़ा कि उसके अंदर पुराने समय के अंदर हमारे मंदिर थे लोग ध्यान करते थे और उसके अंदर बरतन बनाने वाले अलग थे और जूते बनाने वाले अलग से सिलाई करने वाले ऐसे अवस्चेश मिले थे कि हमारी मोहन जोदडो हडपा तो हमारे वेदों से पूरू की जो है सब्यता है उसके अंदर भी हमारी जीवन पढ़नाली बहुत विवस्तित रूप से थी लेकिन जो रिटन डॉकुमेंट से हमारे वेद है जिसके बारे में बताया जाता है इश्वर क्रत वेद है और ये वेद हमारी भारतिय संस्कृति में सरु मान और जीवन जीने की पदति जीवन शैली मानवी मुल्य यानि हमारे इस चराचर जगत के जितने भी विवस्ता पक्ष है और अच्छा जीवन कैसे जिया जाए सारी स्रस्टी के 84 लाग जीवा योनी की प्राणी किस तरीके से हिल मिल करके हन अपना जीवन यापन करें सुक से रहें आनन से रहें और एक दूसरे में प्रेम के साथ में रहें तो उसके लिए पूरा विवस्ता पक्ष बताया गया है हमारे वेदों के अंदर उसमेंसे एक पक्ष को आज में ले रहा हूँ वो पक्षे भारती ये वर्ण व्यवस्ता वर्ण का अर्थ वैसे तो रंग होता है लेकिन यहां पर वर्ण का अर्थ होता है हमारी जीवन जीने की पदत्ती की क्या व्यवस्ता है हमारा जीवन किस तरीके से हम जीए उसके लिए एक सिस्टम बनाया गया है ये सिस्टम से जुड़ा हुआ है और जब तक भाई और बैनों दर्शक और सोतागण व्यवस्ता नहीं की जाती है तब तक कोई भी आयोजन, कोई भी जीवन, कोई भी परिवार, कोई भी राज्य, कोई भी देश, पूरा विश्व जो है वो आराम से व्यवस्तित रूप से नहीं जी सकता, आपा धापी होंगे, लड़ाई जगड़े होंगे, इंसा होगी, व्यवस्ता को पहले ठीक करना बहुत जरूरी है, मैं आपको उधान के द्वारा बताना चाहता हूँ, कि हम कोई आयोजन कर रहे हैं, और हमने एक हजार लोगों को निमंतरन दे दिया, कि ए गर्मी है, यह भी देखा जा, मान लिए गर्मी के समय में आयोजन किया जा रहा है, तो इन सब बातों को हजार लोगों की व्यवस्ता के लिए हमें देखना पड़ेगा, कि भहन कर गर्मी का मौसम है, कूलर एसी की व्यवस्ता को देखना पड़ेगा, हजार लोगों के नजर रखते हुए हमें विवस्ता करनी पड़ेगी तो मैं ये बात कहना चाहता हूं कि विवस्ता पक्ष पर ज्यान देना उतना ही जरूर ही है जितना की कारे का संचालन करना हमारा आयोजन मान लीजिए 50% है लेकिन विवस्ता पक्ष अगर कमजोर है तो जीरो हो जाता है त जैन पड़ती के अंदर देखें तो ऐसा बताया जाता है कि परसम ती संकर भगवान रिष्यप जो की राजा थे और उन्होंने सारी आज की हमारी जितनी गति विद्या है चाहे नयाय की है चाहे राज्य की है जनम दिन की है विवा की है संयुक्त परिवार की है जितनी भी परवर्तिय आज हम जी रहें चाहे वर्ण विवस्ता जिसकी आज में बात कर रहा हूं ये सारी पदतियां भगवान रिष्यप जिसको की बाबा आदम कहा जाता है पुरान के अंदर शिव और रिष्यप को एक ही बताया गया नि शिव है वो आदी पुरुष कहलाते है तो वर्ण विवस्ता की स्तापना दी पुरानों के अंदर भी इसका लेख आता है इसमृतियों में आता है उपनिश्यदों में आता है वर्ण विवस्ता का जिक्र जो है हर धार में गरंत के अंदर किया गया है क्यों कि जब तक विवस्ता पक्ष मजबूत नहीं होगा जीवन अच्छा नहीं चल सकता है इसलिए इसको चार वर्ण विवस्ता को चार भागों के अंदर बांटा गया है वर्ण विवस्ता का शुद्ध उतेश ये था कि व्यक्ति अपनी अपनी इच्छा के अनुरूप व्यक्ति अपने अपने जनम के अनुरूप जो है कौन-कौन सा कारी करे ये व्यक्ति करम से मान होता है, जनम से मान नहीं होता है, उस वक्त के अंदर यही बात थी, और आज भी यही बात है, कि इंसान चाहे किसी कुल में जन में चाहे कोई भी कारी करे, लेकिन वो पहले इंसान होना चाहिए हिंदो मुस्लिम सिख इक्साई हम सब हैं भाई भाई तो यह सबसे बड़ा फॉर्मूल इंसानियत का मानवतावाद का मानवधर्म का सबसे पहला पालन किया जाना चाहिए